हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि क्या रीज़न्स होते हैं जो हमारे पौधे में फ्लावरिंग नहीं होती है। तो दोस्तों ये मेरा bougainvillea का प्लांट है और ये करीबन दो साल से इस तरीके के चौदह इंच के सीमेंट के गमले में मैंने लगा के रखा हुआ है। और इसमें जो मैं देख रही हूँ छः महीने से जो है इसमें कोई भी फ्लावरिंग नहीं हो पा रही है। तो मैंने इसमें चेक किया कि इसमें किस चीज़ की कमी है। मैंने इसको फर्टिलाइज़र अच्छे से दिया, सनलाइट में रखा और पानी भी अच्छे से दिया और प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी हुई है, लेकिन इसमें जो है कोई भी कली नहीं बन पा रही है, कोई भी फूल नहीं खिल पा रहे हैं। तो मैंने इसके जो प्लांट का पॉट है इसको पीछे करके देखा तो मैंने यहाँ पे देखा इस तरीके से इसकी जो root bound कर गई है। इस पौधे के जो जड़ है वो आप देख सकते हैं कि पॉट के बाहर बिल्कुल निकल रहे हैं। इसी वजह से जो है हमारे पौधे में कोई भी फ्लावरिंग नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों इसके लिए हम क्या कर सकते हैं वो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। तो सबसे पहले तो या तो हमें हम क्या कर सकते हैं कि इस पौधे को हम इसमें से निकाल के और बड़े गमले में लगा सकते हैं, और या फिर हम एक और चीज़ कर सकते हैं कि इसके रूट्स की कटिंग कर दें और उसके बाद फिर हम इसी गमले में इसको लगा सकते हैं। तो मैं दोस्तों इसको बड़े गमले में नहीं, इसी गमले में मैं इसको लगा दूँगी और मैं इसके रूट्स को जो है कट कर दूँगी। तो दोस्तों आज हम इसको खुरपी से पहले जो है इसकी मिट्टी को थोड़ा ढीला कर लेंगे और उसके बाद जो है हम इस पौधे को अच्छे से निकाल लेंगे। और इसकी जो है हम ऊपर से भी जो पत्तियों की भी pruning हल्की हल्की कर देंगे और मिट्टी में जो जड़ है उसकी तो हम pruning करेंगे ही। तो इस तरीके से दोस्तों जब हम ये सब काम करते हैं तो थोड़ा बहुत गंदा हो जाता है गार्डनिंग का काम करते वक्त, तो उसको आप इग्नोर करिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम इस तरीके से इसकी मिट्टी को निकाल लेंगे बहुत अच्छे तरीके से। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हम अच्छे तरीके से इस पौधे को निकाल लेंगे, बहुत ही हल्के हाथों से निकालना है और धीरे धीरे करके हम इसको अगर निकालेंगे तो आराम से निकल जाता है ये पौधा। इस तरीके से दोस्तों ये देखिए निकल गया है। और अब हम इस पौधे को अलग रख देंगे, अच्छे तरीके से साइड में कर लेंगे। यहाँ पर हमने रख दिया है इस पौधे को और इसकी जो जो बची हुई मिट्टी इस पूरे गमले को हम अच्छे तरीके से जो है खाली कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस पौधे की जो रूट्स है वो किस तरीके से इतनी बड़ी-बड़ी हुई है। बहुत ही ज़्यादा जो है ये बड़े-बड़े रूट्स हो गए थे इसके। और आप गमले में भी देख सकते हैं, यहाँ पे गमले में आप देखिए जो ड्रेनेज होल है उसको भी रूट्स ने ब्लॉक कर दिया है। और यही सब कारण होते हैं दोस्तों कि हमारे पौधे में हम कितना भी फर्टिलाइज़र दे दें, कुछ भी कर ले, लेकिन जो है फूल नहीं आते हैं। तो हम अच्छे तरीके से इसको जो है इसके रूट्स को निकाल लेंगे, ड्रेनेज होल को बिल्कुल क्लियर कर लेंगे। और उसके बाद जो ये जितने भी जड़ वगैरह हमको दिख रहे हैं बड़े-बड़े से, छोटे-छोटे हम छोड़ सकते हैं मिट्टी में, लेकिन जो बड़े-बड़े ये सब जो जड़ हैं इनको हमको हटा लेना है अच्छे तरीके से।
यहाँ पर दोस्तों अच्छे तरीके से जो ड्रेनेज होल है उसको बहुत अच्छे तरीके से हम साफ़ कर लेंगे, क्योंकि जब भी हम गमले में कोई पौधा लगाते हैं तो उसके लिए ड्रेनेज होल होना अच्छा बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। यहाँ पर इसकी मिट्टी को हमने जो पूरा निकाल लिया है गमले से बाहर, उसमें जो जड़ वगैरह बड़े-बड़े जो जड़ है इस तरीके के, उसे हम अलग कर लेंगे और जो छोटे-छोटे जड़ है उसको हम छोड़ सकते हैं क्योंकि वो जो है धीरे-धीरे डीकम्पोज हो जाएगा। यहाँ पर हमने जो है इस मिट्टी को अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है। अब हम इस मिट्टी में थोड़े मात्रा में कंपोस्ट मिला देंगे। यहाँ पर दोस्तों मैं मिट्टी में वर्मी कंपोस्ट मिक्स कर रही हूँ। आप चाहें तो जो भी आपके पास कंपोस्ट हो वो यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो पत्ती की खाद हो या फिर जो गोबर की खाद होती है, कोई भी कंपोस्ट आप यूज़ कर सकते हैं। और इस मिट्टी को जो है अच्छे तरीके से जो है मिक्स कर लेंगे हम। अब जो ये मिट्टी फिर से जो है, है पौधे के लिए बिल्कुल तैयार हो गया है। और इस तरीके से हम अपनी किसी भी मिट्टी में अच्छे तरीके से खाद वगैरह मिला करके रीयूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हमारी जो ये मिट्टी है बिल्कुल बन करके तैयार हो गई है और काफ़ी सॉफ्ट मिट्टी हमारी तैयार हुई है। अब हम गमले में क्या-क्या करेंगे वो देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम ड्रेनेज होल को अच्छे तरीके से कवर कर देंगे किसी भी चीज़ की हेल्प से, ताकि जो है मिट्टी हमारे गमले से बाहर ना निकले। और अब जो है हम इसमें थोड़ी नीचे में पत्तियाँ डाल देंगे। कोई भी सूखी पत्ती आप डाल सकते हैं इसमें। ये क्या करेंगे कि धीरे-धीरे जो है ये कंपोस्ट बन जाएगा। तो कोई भी थोड़ी बहुत सूखी जो पत्तियाँ वगैरह होती हैं वो हम नीचे में इसके डाल देंगे। अब इसके ऊपर जो है हम मिट्टी अच्छी तरीके से भर देंगे। आधा दूर तक हम इसमें मिट्टी भर देंगे, आधा गमले में अच्छे तरीके से, और थोड़ा प्रेस कर देंगे ताकि एक बेडिंग बन जाए हमारे पौधे के लिए। इस तरीके से हम थोड़ा प्रेस कर देंगे इसको। और अब थोड़ा और मिट्टी हम इसमें रख लेते हैं। यहाँ पर हम इसमें अच्छे से मिट्टी आधी भर लिया है हमने। और अब हम अपने पौधे को रखेंगे बीच में। इस तरीके से हम सेंटर में जो है इस पौधे को रख लेंगे और फिर से जो है मिट्टी को अच्छे तरीके से फिल कर लेंगे। और दोस्तों अभी जो है हम इस पौधे की भी जो है हल्की हल्की सी जो है pruning कर देंगे। इस तरीके से हम इसको प्रून कर दिए हैं ताकि यहाँ से और भी ब्रांचेस निकलेंगी और जितने ज़्यादा ब्रांचेस होंगे उतने ज़्यादा जो है फ्लावरिंग होगी। दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि ये पौधा जो है थोड़ा मुरझा गया है, लेकिन इससे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अभी हम इसे अच्छे तरीके से जो है पानी देंगे और फिर जो है एक दो दिन हम इसे छाया में रख लेंगे। जब ये थोड़ा प्लांट हमें लगे कि फ़्रेश हो गया है, इसकी पत्तियाँ वगैरह फ्रेश हो गई हैं, तब हम इसे फिर से धूप में रख सकते हैं। तो अभी हमने इसमें अच्छे तरीके से मिट्टी भर लिया है और अब हम इसको अच्छे तरीके से जो है पानी देंगे। और अभी हम इसमें अच्छे तरीके से पानी दे देंगे।
और अभी एक दो दिन हम इसे छाया वाली जगह पे रख देंगे। बिल्कुल अभी मुरझा गया, आप देखिए दोस्तों, लेकिन ये एक दो दिन में बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। और अभी दोस्तों अगर आपके कोई भी प्लांट का जो है root bound अगर हो गया है, अगर फूलों वाले पौधों में फूल नहीं आ रहे हैं तो आप चेक कर लीजिए। अगर गमले के बाहर जो रूट्स अगर निकल रहे हैं तो हमें ध्यान देना होगा, उसके वजह से भी हमारे जो पौधे होते हैं उसमें फूल नहीं आते हैं। और ये जो अभी टाइम चल रहा है ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम है जब हम किसी भी पौधे को repot कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से इस मौसम में जो है हमारे पौधे repot हो जाते हैं और अच्छे तरीके से फिर चलने भी लगते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।